अपने जमाने की मशूर अभिनेत्री साधना का आज मुंबई में अंतिम संसकार कर दिया गया मुंबई में साधना को शर्धांचली देने कई फिल्मी हस्तिया पहुंची साधना की अंतिम विदाई में अभिनेत्री तबस्सुम रो पड़ी खुजरे जमाने की मश्हूर साधना कटवाली अभिनेत्री साधना को अंटिम विदाई देने वालों की आँखे नम थी अभिनेत्री तबस्सुम की आँखें साधना के जाने का दर्द संभाल नहीं पाई दर्द तबस्व का चलक आया और उनकी आँखों और जुबान ने साधना का भी दर्द बया कर दिया तबस्व ने कहा साधना कहती थी कि उन्हें शोहरत डौलत मिली लेकि वो अकेली रह गई ऐ दुनिया वालो थोड़ा खूश में आओ उन लोगों को जो जिन्दगी भर तुम्हें एंटर्टेंट करते रहें ये मैं नहीं बोल रही हूँ खुश साधना जी ने कहा था कि मैं जिन्दगी भर एंटर्टेंट करती रही फिलम लाइन वेले मेरे लिए नहीं आया रिष्टदार मेरे थी नहीं, मैं अपने फैन से हाथ जोड़ के मदद मागती हूँ कि आओ, मेरी मदद करो, मैं बहुत दुखी हूँ, मैं बहुत बिमार हूँ, मुकद में चल रहे हैं किसी ने मदद नहीं देखा, यहां पर फिर एक्षे मुझे मुझे मनाना है कि आदमी के साथ उसका खतम खसा हो गया, आदमी के साथ उसका खतम खसा हो गया आख थंडी हो गई, चल्चा भी थंड़ा हो गया लेकिन अफसुस इस बात का है, कि यह जिन्दा थी, कि अब तक नहीं आई थी, फिर भी इनका चल्चा थंड़ा हो गया था उनकी अंतिम यात्रा में आज का जमाना कम ही दिखा बीमारी के दिनों के दुरान उनके वक्त की अभिनेत्री आशा पारेख वहीदा रह्मान सल्मान खान का परिवार साधना के करीब था इन्होंने साधना का साथ आखरी वक्त तक नहीं छोड़ा फिरोज खान, दीप्ती नवल, शत्रकुन सिनहा की पत्नी पूनम सिनहा, अनुकपूर दीप्ती नवल भी साधना को अंतिम विदाईदे ने पहुचे आपको क्या दोशने हम अपने आपको क्या दोशने हम अपने आपको क्या दोशने यही है इसी दुनिया में हमको रहना है इसी दुनिया से हमें फाइट करनी है कि बहुत ही करीबी थी वो और बहुत ही अच्छी दोस्ती हमारी बहुत अच्छी सहली थी और हम लोग बहुत उनको मिस करेंगी।